आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
हेलो बच्चों, आज का हमारा प्रश्न है, जेड अक्ष पर वह बिंदु ज्ञात कीजिए जिसकी बिंदु एक कामा दो कामा तीन से दूरी रूट इक्कीस है। तो हमें क्या निकालना है, जेड अक्ष पर एक बिंदु ज्ञात करनी है जो दी गई बिंदु से रूट इक्कीस दूरी पर है। तो हम सबसे पहले जान लेते हैं जेड अक्ष पर एक्स और वाई के मान क्या होंगे। तो जेड अक्ष पर एक्स क्या होगा, जीरो होगा और वाई भी हमारा जीरो होगा। तो हम मान लेते हैं माना वह बिंदु क्यू है, तो क्यू क्या हो जाएगा, एक्स जीरो होगा उसमें वाई जीरो होगा, तो तथा जेड को हम जेड मान लेते हैं। तथा हमें एक बिंदु दी गई है पी, पी हमें क्या दिया गया है, एक कामा दो कामा तीन दिया गया है और इन दोनों बिंदुओं के बीच की दूरी जो है हमें रूट इक्कीस दी गई है। इसका मतलब हम लिख सकते हैं जो हमारा पी क्यू होगा, पी क्यू होगा वो हमारा क्या होगा, रूट इक्कीस होगा। और चूंकि हम जानते हैं यदि दो बिंदु, दो बिंदु P X one comma Y one comma Z one तथा Q X two comma Y two comma Z two हो तो इन दोनों के मध्य जो दूरी सूत्र होता है वह पी क्यू बराबर होता है, पी क्यू बराबर होता है रूट एक्स टू ऋण एक्स वन का वर्ग धन बाई टू ऋण बाई वन का वर्ग धन जेड टू ऋण जेड वन का वर्ग। अतः अगर हम पी क्यू को दिए गए पी क्यू से तुलना करें तो यहाँ से हमारा जो X one Y one Z one का मान निकल के आएगा और एक्स टू बाई टू तथा जेड टू का जो हमारा मान निकल के आएगा वो हो जाएगा क्रमशः एक्स वन मतलब पी, तो X one Y one Z one का मान एक कामा दो हो गया और ये हो गया तीन तथा X two zero zero Z. अगर हम पी क्यू में सभी का मान रख दें तो हमारा पी क्यू का मान क्या दिया गया, हमारा पी क्यू का मान दिया गया है रूट इक्कीस, तो ये हो जाएगा हमारा पी क्यू की जगह हम लिख देंगे रूट इक्कीस बराबर अंडर रूट ये हो जाएगा हमारा X two minus X one मतलब जीरो ऋण एक का वर्ग धन जीरो ऋण दो का वर्ग धन जेड ऋण तीन का वर्ग। अगर हम दोनों तरफ वर्ग कर दे तो ये क्या हो जाएगा, रूट हट जाएगा, तो ये हो जाएगा हमारा इक्कीस बराबर, ये हो जाएगा हमारा ऋण एक का वर्ग क्या होता है, एक होता है, धन ये होता है हमारा ऋण दो का वर्ग क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा, धन जेड ऋण तीन का वर्ग। अगर हम इसको सरल कर लें तो ये हो जाएगा हमारा, इसको अगर इधर लेके आए तो ये हो जाएगा हमारा जेड ऋण तीन का वर्ग धन चार एक पाँच और ये हो जाएगा ऋण इक्कीस बराबर जीरो। तो हम देखते हैं यहाँ पे ए ऋण बी का वर्ग लिखा है, तो ए ऋण बी का वर्ग क्या होता है, ए का वर्ग धन बी का वर्ग ऋण दो ए बी, तो ये हो जाएगा हमारा जेड का वर्ग धन तीन का वर्ग क्या होगा नौ ऋण दो ए बी, तो दो तिहाई छः जेड, तो ये हो जाएगा हमारा छः जेड धन पंद्रह ऋण इक्कीस बराबर जीरो। तो यहाँ से हम देखते हैं क्या हो जाएगा, जेड का वर्ग ऋण छः जेड, जेड का वर्ग ऋण छः जेड, और यहाँ पे हमारा क्या है नौ पाँच चौदह, चौदह ऋण इक्कीस क्या हो जाएगा ऋण सात बराबर जीरो। तो हम दी गई समीकरण की क्या निकालेंगे, मूल निकालेंगे। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ पे जेड का वर्ग का गुणांक जो है एक है और अचर पद ऋण सात है, तो एक गुणे ऋण सात हो गया हमारा ऋण सात। अर्थात हमें छः को ऐसे दो भागों में बांटना है कि जोड़े या घटाए तो ऋण छः आए और आपस में गुणा करें तो सात आए। तो हम इसको लिख देते हैं जेड का वर्ग ऋण सात जेड धन जेड ऋण सात बराबर जीरो। हम यहाँ पे देखते हैं जेड कॉमन आ रहा है तो जेड हमारा यहाँ से बाहर निकल आएगा, तो ये बचेगा जेड ऋण सात, और यहाँ पे हम देखते हैं क्या कॉमन आएगा, एक कॉमन आएगा, तो ये हो जाएगा हमारा जेड ऋण सात बराबर जीरो। तो अगर हम यहाँ से मान निकालें तो ये हो जाएगा हमारा जेड धन एक गुणे जेड ऋण सात बराबर जीरो। तो अगर हम इन दोनों को जीरो के बराबर करें तो यहाँ से हमारा जेड का मान आएगा जेड बराबर ऋण एक और ये इधर जाएगा तो धन सात, तो जेड का हमारा क्या मान आ गया ऋण एक कामा सात। तो हम बिंदु क्या माने थे, जेड अक्ष पर एक बिंदु हम माने थे Q zero comma zero comma Z. अर्थात अगर हम जेड का मान ऋण एक रख दें तो हमारा जो क्यू वन का मान आएगा, जो हमारा क्यू वन का मान आएगा वो हो जाएगा हमारा जीरो कामा जीरो कामा ऋण एक, तथा हमारा जो क्यू टू का मान आएगा वो हो जाएगा हमारा जीरो कामा जीरो कामा और हम रख देते हैं जेड का मान सात। तो हमारा जेड अक्ष पर दो बिंदु प्राप्त होंगी जो दी गई बिंदु से रूट इक्कीस दूरी पर होंगी। तो यही हमारा क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।